हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के अपडेट में हम बात करेंगे All India Institute of Medical Science Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan के द्वारा वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें कि वेरियस पोस्ट निकाले गए हैं। तो ऑल ओवर इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका ऑफिशियल Notification पे चलते हैं, वहाँ से सारी डिटेल आपको बताते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका ऑफिशियल Notification पे हम आ चुके हैं। Group A B C post पे यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। वेटरनरी ऑफिसर की वैकेंसी लेवल टेन की सैलरी है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में डिग्री आपका मांगा गया वेटरनरी साइंस में, उसके बाद दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगा गया है। डिजायरेबल है तो एक्स्ट्रा प्रेफरेंस मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है ग्रुप ए की वैकेंसी है, पैंतीस साल से ज़्यादा एज लिमिट नहीं होनी चाहिए। इंटरव्यू के दौरान यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। केमिस्ट की वैकेंसी लेवल टेन की सैलरी रहने वाली है। एमएससी डिग्री आपके पास होना चाहिए, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तीन साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं और इंटरव्यू के द्वारा यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं लेवल टेन की सैलरी एसेंशियल एमफिल यहाँ पे मांगा गया। मास्टर्स डिग्री आपके पास होना चाहिए या पीएचडी डिग्री होना चाहिए। बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं और यहाँ पे भी इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन होगा। पैंतीस साल एज तक अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। General duty medical officer level ten की सैलरी है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बाकी डिटेल यहाँ पे दी गई है। वैकेंसी की बात करें तो साइंटिस्ट वन की वैकेंसी है, लेवल टेन की सैलरी रहने वाली है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में एमएससी फर्स्ट क्लास आपके पास होना चाहिए और पीएचडी अगर आप कर रहे हैं प्रोसेसिंग में तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस मिल जाता है। बाकी आप डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं, सारी चीज़ दी गई है। इंटरव्यू के दौरान यहाँ पे सिलेक्शन होगा। पैंतालीस साल एज लिमिट यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के दी गई है। तो जो भी यहाँ पे एज लिमिट है जनरल कैंडिडेट का दिया गया। अगर आप एस सी एस टी है तो पाँच साल का छूट मिल जाता है, ओबीसी को तीन साल का, बाकी पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट को एज पर रूल यहाँ पे मिल जाएगा छूट। साइंटिस्ट सेकंड की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं लेवल इलेवन की सैलरी एसेंशियल क्वालिफिकेशन में पीएचडी मांगा गया है। बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है। तो सारा चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अगली वैकेंसी की बात करें तो साइंटिस्ट सेकंड की वैकेंसी लेवल इलेवन की सैलरी एसेंशियल क्वालिफिकेशन पीएचडी आपसे मांगा गया है। बाकी डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पे वैकेंसी चेक कर सकते हैं। तो इसके Notification का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कीजिएगा। डाउनलोड करके पूरा Notification को अच्छे से पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से। उसके बाद साइंटिस्ट सेकंड यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी लेवल इलेवन की सैलरी पीएचडी इसके लिए भी मांगा गया है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन है, पैंतालीस साल एज तक अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर केमिस्ट की बात करें तो लेवल इलेवन की सैलरी, गुड मास्टर्स डिग्री होना चाहिए केमिस्ट्री विद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री होना चाहिए आपके पास स्पेशल सब्जेक्ट। बाकी डिटेल चेक कर सकते हैं और यहाँ पे तीस साल एज तक अप्लाई कर सकते हैं। इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन है। सीनियर टेक्निकल एडिटर की बात करें तो लेवल इलेवन की सैलरी है, मास्टर्स डिग्री चाहिए, बाकी दस साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए, तीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। इंटरव्यू के द्वारा यहाँ पे सिलेक्शन आपका किया जाएगा। बाकी यहाँ पे आगे देख सकते हैं वेलफेयर ऑफिसर की वैकेंसी निकाली गई है, लेवल टेन की सैलरी है, ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे well conversant with the welfare activities में आपका जो है एम्प्लॉय ऑफ लार्ज एस्टेब्लिशमेंट में आपका यहाँ पे कन्वर्सेंट होना चाहिए। उसके बाद तीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन हो जाएगा यहाँ पे आपका। असिस्टेंट डाइटिशियन की बात करें तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन में MSc food and nutrition from a recognise university, दो साल का एक्सपीरियंस भी आपका होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे दस वैकेंसी है, सीबीटी के द्वारा यहाँ पे सिलेक्शन आपका किया जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के द्वारा पैंतीस साल तक अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं।
अगला वैकेंसी इसी तरह आप चेक कर सकते हैं, लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड की वैकेंसी निकाली गई, बीएससी वाले अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। बैचलर्स डिग्री लाइब्रेरी साइंस में आपके पास होना चाहिए, सीबीटी के द्वारा सिलेक्शन आपका यहाँ पे किया जाएगा। असिस्टेंट स्टोर ऑफिसर की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मास्टर्स डिग्री चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए, यानी तो bachelors degree economics commerce statistics में आपने किया हुआ है, अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए यहाँ पे। अगली वैकेंसी स्टैटिकल असिस्टेंट की है, लेवल सिक्स की सैलरी है, एमएससी आपने स्टैटिक्स में किया हुआ है या फिर मैथ्स में, इकोनॉमिक्स में, सोशियोलॉजी में, तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं और बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं लेवल सिक्स की सैलरी है, बीएससी डिग्री आपके पास होना चाहिए, speech and hearing from a recognise institute apply कर सकते हैं, बाकी डिटेल यहाँ पे दिया गया है। नियर फिजियोथेरेपी की बात करें तो यहाँ पे लेवल सिक्स की सैलरी है, उसके बाद इंटर यानी कि ट्वेल्थ क्लास साइंस से पास है तो अप्लाई कर सकते हैं, साथ में डिग्री आपके पास होना चाहिए फिजियोथेरेपी में। तो यहाँ पे देख सकते हैं तीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं, तैंतीस वैकेंसी है, सीबीटी के द्वारा सिलेक्शन यहाँ पे किया जाएगा। टेक्नीशियन की बात करें रेडियोथेरेपी ग्रेड सेकंड में लेवल सिक्स की सैलरी है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन बीएससी आपका रेडियोथेरेपी में होना चाहिए, डिप्लोमा आपने किया हुआ तो अप्लाई कर सकते हैं, तो बाकी यहाँ पे डिटेल चेक कर सकते हैं। अगला है आपका डोनर ऑर्गेनाइजर की बात करें, लेवल सेवन की सैलरी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका एमए होना चाहिए सोशल वर्क में और विथ पाँच साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए ब्लड बैंक में। बाकी डिटेल यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह से फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर की बात करें तो लेवल सिक्स की सैलरी है, इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्व पास है, उसके बाद डिप्लोमा आपके पास फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर में होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। स्टोर कीपर ड्रग्स की बात करें तो लेवल सिक्स की सैलरी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन डिग्री अगर आपने फार्मेसी में किया हुआ है तो अप्लाई कर सकते हैं, डिजायरेबल तो एक्स्ट्रा प्रेफरेंस आपको मिल जाएगा, यानी तो आपने डिप्लोमा किया हुआ है साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस हो तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। प्रोग्रामर की बात करें लेवल सेवन की सैलरी है, बी बी टेक वाले कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या पोस्ट ग्रेजुएशन आपने साइंस यानी मैथ से किया हुआ है तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं, या कंप्यूटर एप्लीकेशन से किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी डिटेल यहाँ चेक कर सकते हैं। जूनियर इंजीनियर की बात करें यहाँ पे तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन तीन साल का डिप्लोमा आपने मैकेनिकल में किया हुआ है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तीस साल एज लिमिट है, सीबीटी के द्वारा सिलेक्शन होगा, डिजायर तो एक्स्ट्रा प्रेफरेंस यहाँ पे मिल जाएगा। टेक्नीशियन रेडियोलॉजी की बात करें लेवल सिक्स की salary, essential qualification BSc honours radiography में होना चाहिए, तीस साल तक अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। वोकेशनल काउंसलर की बात करें लेवल सेवन की सैलरी रहेगी, बैचलर्स आपने किया हुआ रिलेटेड डिसिप्लिन में तो अप्लाई कर सकते हैं, बाकी डिटेल चेक कर सकते हैं। कोऑर्डिनेटर की बात करें तो लेवल सेवन की सैलरी यहाँ पे रहने वाली, एसेंशियल क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री होना चाहिए, किसी भी डिसिप्लिन में तीन साल का नॉलेज एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। उसके बाद जेनेटिक काउंसलर की बात करें तो आप देख सकते हैं लेवल सिक्स की सैलरी है, मास्टर्स डिग्री होना चाहिए ह्यूमन जेनेटिक्स में और छः महीने का एक्सपीरियंस भी आपका होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में। अगली वैकेंसी की बात करें तो वर्कशॉप असिस्टेंट की वैकेंसी निकाली गई, लेवल टू की सैलरी रहने वाली है, यहाँ पे टेंथ वाले अप्लाई कर सकते हैं, साथ में यहाँ पे सर्टिफिकेट भी मांगा गया है, बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं।
डेंटल टेक्नीशियन की बात यहाँ पे करते हैं तो मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए जो कि आपका डेंटल मैकेनिक या फिर आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं इसमें, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी डिटेल यहाँ पे दिया गया है। वर्कशॉप टेक्नीशियन ग्रेड सेकंड की अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में, तो अप्लाई कर सकते हैं। मैट्रिकुलेशन आईटीआई की सर्टिफिकेट रिलेवेंट फील्ड में तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए। बाकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ड्राइवर ऑर्डिनरी गेट की बात करें तो इसके लिए वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, आपके पास मोटर मैकेनिज्म की नॉलेज होनी चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसके बाद टेंथ पास आपका होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। डिजायर तो एक्स्ट्रा प्रेफरेंस मिलेगा। बाकी डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं। रिसेप्शनिस्ट में लेवल फाइव की सैलरी रहने वाली है। डिग्री अगर आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा आपके पास जर्नलिज्म या पब्लिक रिलेशन में होना चाहिए। बाकी डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं। मल्टीपर्पज़ वर्कर की अगर हम बात करें लेवल फोर की सैलरी है, टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ में मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर कोर्स होना चाहिए आपके पास, तो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी और करके और भी यहाँ पे डिटेल दिया गया है तो आप चेक कर सकते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड। जूनियर फोटोग्राफर की बात करें तो यहाँ पे टेन प्लस टू यानी ट्वेल्व पास, साथ में डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए कोर्स जो कि फोटोग्राफी में है तो अप्लाई कर सकते हैं, और दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए फोटोग्राफी में, तो उसको प्रेफरेंस यहाँ पे मिल जाता है। बाकी डिटेल आप यहाँ पे देख लीजिएगा। डिप्टी मैनेजर की बात अगर हम कर लेते हैं तो यहाँ पे ट्वेल्व पास तीन साल का डिप्लोमा होटल मैनेजमेंट में होना चाहिए तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी डिटेल यहाँ पे दिया गया है। जूनियर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की बात कर लेते हैं तो लेवल फाइव की salary, essential qualification ten plus two with science subject है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एंड दो साल का आपके पास रेगुलर डिप्लोमा होना चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में। बाकी डिटेल यहाँ पे दिया गया। ड्राफ्ट्समैन ग्रेड थर्ड की बात करें तो लेवल फोर की सैलरी है, मैट्रिकुलेशन टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं और दो साल का डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए सिविल ड्राफ्ट्समैनशिप फ्रॉम आईटीआई से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन यानी कि टेलीफोन ग्रेड फोर की वैकेंसी है, लेवल वन की सैलरी है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ में दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपसे यहाँ पे मांगा गया रिपेयर एंड मेंटेनेंस में, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जनरल कंडीशंस कुछ दिए गए हैं कि यहाँ पे जितने भी पोस्ट है ऑनलाइन ही अप्लाई आपको करना होगा, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। लास्ट डेट की बात करें तो 21 अक्टूबर 2020 से लेकर के आप 19 नवंबर 2020 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं शाम के पाँच बजे तक। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि कोई भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म ऑफलाइन फिल करके नहीं सेंड करना है, ऑनलाइन ही अप्लाई आपको करना है। भविष्य के लिए आप इसका प्रिंट आउट निकाल करके अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने पीडीएफ फॉर्मेट में, उसका लिस्ट यहाँ पे देखने को आपको मिल जाता है, तो ये लिस्ट आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो बाकी यहाँ पे देख सकते हैं इसका लास्ट डेट उन्नीस नवंबर 2020 रखा गया, तो ध्यान रखें। एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी जनरल ओबीसी के लिए रखा गया, S C S T candidate E W S हैं तो बारह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखे गए हैं और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को कोई भी फी यहाँ पे देने की जरूरत नहीं है। Debit card, credit card, net banking से आप फी यहाँ पे पे कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो। उसके आगे यहाँ पे डिटेल सारी दी गई है, तो ऑफिशियल Notification को डाउनलोड करके अप्लाई करने से पहले जरूर पढ़ लीजिएगा। प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो मेथड ऑफ सिलेक्शन आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, दिया गया है, जैसा कि पोस्ट वाइज मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद यहाँ पे सारी डिटेल आपने देख लिया।
तो चलिए अब बात करते हैं इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको Apply Now का लिंक मिलेगा, जैसे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट आईडी, पासवर्ड, कैप्चा डाल करके लॉगिन करके अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं। तो सिंपली आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे क्लिक करना है, आपको फॉर्म खुल करके आ जाएगा, यहाँ से प्रोसीड कर देना है। जैसे प्रोसीड करेंगे उसके बाद आगे यहाँ पे आपको प्रोसीड करके ऑनलाइन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो जैसे रजिस्ट्रेशन कर लेंगे उसके बाद आप यहाँ से फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, नया है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। Thanks.